हाँ तो दोस्तों Equitas Holding का एक अपडेट है तो उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे कि इस अपडेट से स्टॉक प्राइस के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर अपडेट ये है कि यहाँ पे जो Equitas Holding का जो reverse merger Equitas small finance bank के साथ होने वाला था तो उसके लिए यहाँ पे उनका बोर्ड का अप्रूवल आ चुका है। और ये भी आ चुका है कि अगर आपके पास Equitas Holding के 100 शेयर्स पड़े हुए हैं तो आपको यहाँ पे 231 shares Equitas small finance bank के मिलेंगे। तो अब एट the and क्या होगा, तो देखिए जो भी Equitas Holding के शेयर होल्डर है तो उन्हें इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के शेयर्स मिल जाएंगे और Equitas Holding ये एज अ सेपरेट कंपनी ये जो है ये मार्केट से डिलिस्ट हो जाएगी और वहां पर अगर आप इसके शेयर होल्डर है तो आपको इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का शेयर होल्डर माना जाएगा। अब देखिए अब क्या हो गया, देखिए रिवर्स मर्जर यानी कि Equitas Holding अभी पेरेंट कंपनी, लेकिन रिवर्स मर्जर के बाद जो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक है वो एक पेरेंट कंपनी बन जाएगी और Equitas Holding हमें इसकी सब्सिडरी कंपनी बनती हुई नजर आएगी। तो देखिए ये ये जो न्यूज़ है, ये जो अपडेट है, इससे जो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का जो मार्केट कैप है वो बढ़ जाएगा, क्योंकि जो भी Equitas Holding के शेयर होल्डर्स है वो इसके अंडर में आ जाएंगे और उससे उसका मार्केट कैप बढ़ जाएगा। यानी कि जो number of shares Equitas small finance bank के जो होंगे वो बढ़ जाएंगे और हो सकता है कि जो स्टॉक का प्राइस है वो भी हमें कम होता हुआ नजर आए। Equitas Holding का नहीं, इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का। क्यों? क्योंकि देखिए अधिकतर जब मार्केट कैप वगैरह बढ़ जाता है तो वहाँ पे अगर ईपीएस में थोड़े एडजस्टमेंट वगैरह हो जाते हैं तो वहाँ पे थोड़े प्राइस एडजस्टमेंट होते हैं। तो अब यहाँ पे स्टॉक प्राइस पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो देखिए अभी करंटली 50 से 55 के लगभग इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। तो देखिए ऐसा कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो अराउंड अगर हम देखेंगे तो 2.31 टाइम्स यानी कि अराउंड एक सौ पंद्रह रुपये के लगभग ये वैल्यू निकल कर आती है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से तो हो सकता है कि मार्केट इसे काफ़ी पॉजिटिव वे में ले, जो कि रिवर्स मर्जर पे मार्केट काफ़ी पॉजिटिव वे में रिएक्ट कर जाता है। तो अगर शॉर्ट टर्म के लिए अगर बाय करना है तो 10 से 15% गेन के लिए आप बाय कर सकते हो। लेकिन अगर आपको इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के बिजनेस में अगर आपको अच्छा लगता है तो आप यहाँ पे कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा पाँच दस रुपये में आपका फायदा रहेगा। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि एट the and यहाँ पे इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक के जो शेयर होल्डर्स हैं उनके लिए थोड़ा ये नेगेटिव रहेगा, लेकिन Equitas Holding के शेयर होल्डर्स के लिए ये थोड़ा पॉजिटिव रह सकता है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Equitas Holding का ये जो अपडेट हमने आपको दिया है ये आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.